हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। आज के वीडियो में हम HP सबऑर्डिनेट सिलेक्शन बोर्ड द्वारा कंडक्ट कराए गए clerk exam जो कि 2017 में कंडक्ट करवाया गया था, इस एग्ज़ाम का एप्टीट्यूड पार्ट जो है वो हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं एक वीडियो में। तो आज के वीडियो में हम इसका हिंदी पार्ट डिस्कस करेंगे। I hope ये वीडियोस जो हैं वो आपको आपकी preparation में हेल्प करेंगे। So let us start with very first question. Hindi part he discuss करेंगे हम। सो फर्स्ट क्वेश्चन है, शुद्ध शब्द है। बहुत बार इस पार्ट से भी एक एक आध क्वेश्चन जो है वो आपको एग्जाम में देखने के लिए मिल जाता है कि शुद्ध शब्दों जो शुद्ध शब्द होते हैं, मतलब है तो ये सारे ही कंठ लिखा गया है अलग अलग तरीके से, पर इनमें जो एक्यूरेट है कि जिस तरह से लिखा जाना चाहिए, जो बिल्कुल शुद्ध रूप है, वो पूछा गया है। तो इसका राइट आंसर है आपका ऑप्शन ए, that is कंठ है। तो ये सारे ही कंठ हैं, पर एग्जैक्टली कैसे लिखा जाता है, तो ऑप्शन ए जो है वो इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट जो हमारा 192 क्वेश्चन है, that is व्याख्या का संधि विच्छेद है। तो ये हम ऑलरेडी पहले भी वीडियोस में डिस्कस कर चुके हैं कि संधि विच्छेद एक ऐसा टॉपिक है, एक ऐसा चैप्टर है हिंदी का। यहाँ से ज़रूर जो क्वेश्चन है वो एक या दो क्वेश्चन आपको हर एग्ज़ाम में देखने के लिए मिल जाते हैं। तो आप जिस भी एग्ज़ाम की preparation कर रहे हो उसके लिए आप इस चैप्टर को बिल्कुल भी इग्नोर ना करें, बहुत अच्छे से प्रिपेयर करें। व्याख्या का संधि विच्छेद है। यहाँ पे जो चार ऑप्शंस दिए गए हैं उसमें से राइट ऑप्शन जो है वो आपका आएगा option C, that is B plus आख्या, that is व्याख्या। ठीक है जी, चलिए आगे चलते हैं। Question number 193 that is भाई भाई का तत्सम है। तत्सम और तद्भव दो तरह के शब्द होते हैं, ये हम एक वीडियो में ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। एक होते हैं तत्सम शब्द और एक होते हैं तद्भव शब्द। तो जैसे कि जो संस्कृत भाषा है, पहले जो हमारे बोलचाल की भाषा थी या लिखने की भाषा थी वो संस्कृत थी, तो धीरे धीरे तो उसमें से कुछ शब्द जो हैं संस्कृत से एज it is ही आज भी यूज़ किए जाते हैं।
हिंदी में लिखते टाइम, बोलते टाइम। तो जो कुछ शब्द ऐसे हैं जो आज भी ऐसे ही यूज़ किए जाते हैं, उन शब्दों को तत्सम शब्द कहा जाता है। या ये कह सकते हैं कि तत्सम वो शब्द हैं जो संस्कृत भाषा में यूज़ होते रहे हैं, है ना। और तद्भव वो शब्द होते हैं जो टाइम के साथ जिनको रेक्टिफाई किया गया या जिनमें कुछ चेंजेस किए गए और चेंजेस करने के बाद उनमें थोड़ा सा बदलाव आया है और जो करंट हम उस शब्द की जगह पे यूज़ करते हैं उन शब्दों को तद्भव शब्द कहा जाता है। ठीक है, तो तत्सम माने जो संस्कृत में यूज़ होता रहा है वो हो गए शब्द, और तद्भव शब्द वो शब्द हैं जो अभी हम लेटेस्ट यूज़ करते हैं। ठीक है, तो भाई जो है वो तद्भव हो गया, क्योंकि भाई अभी हम जब भी भाई बोलते हैं या लिखते हैं तो हम भाई शब्द ही लिखते हैं, लेकिन आ, संस्कृत में जो भाई शब्द है उसको कैसे लिखा जाता है, तो इसका राइट आंसर है आपका ऑप्शन बी भ्राता। तो तत्सम शब्द जो है भाई का वो भ्राता है, मतलब संस्कृत में भाई को भ्राता कहते हैं। या आप ये कह सकते हो कि आ, जब हम पुराने टाइम पे हम भ्राता या भाई शब्द जो है सॉरी उसको जब लिखते थे तो उसकी जगह पे भ्राता शब्द जो है वो यूज़ किया जाता था। ठीक है जी, अगला क्वेश्चन जो है that is धनवती का पुल्लिंग है। यहाँ पे आपको धनवती शब्द का पुल्लिंग बताना है। धनवती मतलब एक लेडी, स्त्री लिंग है, ये एक लेडी के लिए यूज़ किया जाता है जिसके पास काफ़ी धन संपत्ति होती है तो उसको धनवती कहा जाता है। तो आपको पता ही है इसका राइट आंसर जो है वो बन जाएगा आपका धनवान। तो ये हो गया आपका धनवान, ऑप्शन सी। आगे है आपका 195 that is प्रेम का बहुवचन है। अब प्रेम शब्द जो है, वैसे तो आपको पता है कि जो वचन होते हैं वो एक वचन या बहुवचन दो तरह के होते हैं। ठीक है, एक वचन मतलब ऐसे शब्द जिनसे किसी एक के बारे में पता चलता है। ठीक है, तो और बहुवचन मतलब एक से ज़्यादा चीज़ें हो सकती हैं, व्यक्ति हो सकते हैं, स्थान हो सकते हैं, कुछ भी है ना, मतलब एक से ज़्यादा संख्या का बोध हो उनको हम बहुवचन कह देते हैं। ठीक है जी, पर फिर भी इसके अलावा भी कुछ शब्द ऐसे होते हैं जो हर हाल में एक वचन ही रहते हैं और कुछ शब्द ऐसे होते हैं जो हमेशा बहुवचन ही रहते हैं, है ना। तो एक वचन जैसे कि हमारे पास कुछ शब्द जो हैं वो हमेशा एक वचन के तौर पे ही लिखे जाएँगे, चाहे उसका हम बहुवचन बोल रहे हैं चाहे एक वचन बोल रहे हैं, ठीक है। अब कुछ शब्द ऐसे हैं जो हमेशा बहुवचन की फॉर्म में ही लिखे जाते हैं, जैसे आप कह लो कि बाल हैं, है ना, तो बाल को एक वचन में भी बाल ही कहेंगे और बहुवचन में भी बाल ही कहेंगे। तो प्रेम भी कुछ ऐसा ही शब्द है, इसका भी कोई बहुवचन नहीं होता है। प्रेम शब्द जो है वो हमारे पास बहुवचन में भी प्रेम ही रहेगा, ठीक है। तो इसमें कंफ्यूज नहीं होना है आपने, प्रेम का जो बहुवचन है वो प्रेम ही रहेगा। अगला जो क्वेश्चन है 196, that is भाई बहन में कौन सा समास है। तो ये भी हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं कि समास में से भी ज़रूर आपको क्वेश्चन जो है वो एग्ज़ाम में पूछे जा रहे हैं। तो समास और समास की टाइप्स जो हैं वो बहुत अच्छे से प्रिपेयर करिए। यहाँ पे समास पूछा है भाई बहन, और ये एक कॉमन सा अंडरस्टैंडिंग यहाँ पे आप कर सकते हैं कि जिन भी शब्दों में ये हाइफन यूज़ किया जाता है, जैसे आप कह लो दिन रात, है ना, ठीक है, या फिर भाई बहन में ये हाइफन शब्द जो है वो यूज़ किया गया है, हाइफन सॉरी सिंबल यूज़ किया गया है, तो जहाँ भी ये आपको दिख जाए वहाँ पे हमेशा जो है वो कौन सा समास होता है, द्वंद्व समास होता है। इसका राइट आंसर जो है वो ऑप्शन ए आएगा आपका। आगे चलते हैं, अगला जो क्वेश्चन है that is सेवक शब्द की भाववाचक संज्ञा है। भाववाचक संज्ञा आपको बतानी है। सेवक शब्द जो है उसका भाव क्या है, भाववाचक संज्ञा मतलब सेवक शब्द से आपको कैसा भाव समझ में आ रहा है, कौन सा भाव समझ में आ रहा है। तो ऑब्वियसली सेवक में कौन सा भाव है, सेवक वही है जो सेवा कर रहा है, जिसमें सेवा की भावना है। तो ऑब्वियसली इसका आंसर जो है वो आपका आएगा ऑप्शन सी that is सेवा। अगला क्वेश्चन है हमारे पास 198 that is अभिव्यक्ति, अभिव्यक्ति का पर्यायवाची। पर्यायवाची से भी हर पेपर में क्वेश्चन जो है वो आ रहे हैं, तो पर्यायवाची टॉपिक भी अच्छे से प्रिपेयर करिए। पर्यायवाची जो हैं अभिव्यक्ति के वो आ, कौन सा होगा यहाँ पे, तो यहाँ पे आपके पास जो ऑप्शन है उसमें से आपका जाएगा यहाँ पे प्रकटन, ऑप्शन सी जो है वो राइट आंसर है। अभिव्यक्त करना होता है कि अपने आप को एक्सप्रेस करना, मतलब दूसरे के सामने अगर आपको कुछ बोलना पड़े या कुछ भी बताना पड़े तो वो हो जाती है अभिव्यक्ति, है ना, अपने आप को प्रकट करना, अपने आप को एक्सप्लेन करना, अपने आप को एक्सप्रेस करना, तो प्रकटन जो है वो भी सेम मीनिंग रखता है। तो अभिव्यक्ति का पर्यायवाची हो गया आपका प्रकटन।
आगे चलते हैं, हमारे पास अगला जो क्वेश्चन है दैट इज़ अवकाश का विलोम है। विलोम शब्द और पर्यायवाची शब्द, यहाँ से हर पेपर में एक से दो क्वेश्चन दोनों टाइप के पूछे जा रहे हैं। विलोम शब्द भी ज़रूर अच्छे से प्रिपेयर करिए। विलोम शब्द मतलब उल्टा शब्द लिखना है और पर्यायवाची मतलब समानार्थक शब्द लिखना है जिसका सेम मीनिंग होगा। तो अवकाश जो है आपने सुना ही होगा, अवकाश का मतलब होता है छुट्टी, है ना, मतलब छुट्टी लेने के लिए आप हिंदी में प्रार्थना पत्र जब लिखते हैं तो वहाँ पे हम छुट्टी की बजाय अवकाश शब्द का यूज़ करते रहे हैं, है ना। तो अवकाश का मतलब होता है छुट्टी लेना। तो यहाँ पे देखिए ये जो ऑप्शन है, अब इनमें से कौन सा ऐसा ऑप्शन है जो विलोम बनेगा। देखिए अवकाश का छुट्टी तो नहीं बनेगा विलोम, क्योंकि अवकाश और छुट्टी एक ही बात है, है ना। ये अपकर्ष और सदोष तो बिल्कुल ही अलग तरह के शब्द हैं, इनका अवकाश से कुछ लेना देना नहीं है। हमारे पास बचता है अनअवकाश। अनअवकाश मतलब अवकाश का उल्टा, अवकाश मतलब छुट्टी है तो अनअवकाश मतलब हो गया कि वर्किंग है, छुट्टी नहीं है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर जाएगा आपका अनअवकाश। हमारा इस पेपर का लास्ट क्वेश्चन जो था हिंदी का, वो था कि जिस वस्तु को पाने की इच्छा की जाए के लिए एक शब्द लिखना है। ये आपका टॉपिक आता है, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द लिखना होता है आपको। ऐसे बहुत सारे आपको एग्जाम्पल मिल जाएंगे जब आप हिंदी ग्रामर जो हैं वो उठा के देखेंगे। अलग-अलग चैप्टर वाइज वहाँ पे हर एक तरह का टॉपिक जो है उसको एक्सप्लेन किया होता है। तो कुछ टॉपिक, कुछ चैप्टर ऐसे हैं जहाँ से हर पेपर में जो क्वेश्चन है वो पूछे ही जाते हैं। तो उन टॉपिक्स को बहुत अच्छे से प्रिपेयर करिए ताकि आपको एग्ज़ाम में कोई भी प्रॉब्लम ना आए, आप अच्छे से अपना हिंदी पार्ट जो है वो सॉल्व कर पाएँ, ठीक है। तो जिस वस्तु को पाने की इच्छा की जाए, मतलब अनेक शब्दों के लिए आपको सिर्फ एक ही शब्द लिखना है, तो वो हो जाता है आपका अभीष्ट। इसका राइट आंसर है अभीष्ट। जिस वस्तु को पाने की इच्छा की जाए उसको हम उसकी जगह पे, इन सारे शब्दों की जगह पे हम अभीष्ट शब्द जो है उसको यूज़ करते हैं। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। इसी तरह के और वीडियोस देखने के लिए लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। Thank you.